नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. Navratra में माँ के नौ स्वरूपों को प्रसन्न करने के लिए आपको नौ दिन तक नौ देवियों के पसंदीदा रंग के कपड़े जरूर पहनना चाहिए, ताकि आप हर दिन माँ के पसंदीदा कपड़े को पहनकर उनके सामने जब जाएं, माथा टेकें, उनका आशीर्वाद लें, तो माता रानी प्रसन्न होकर आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी कर दें। तो नवरात्र के दिन में आप महिला हैं, आप पुरुष हैं, पर नौ रंग के परिधान आप जरूर पहनिए। तो पहला नवरात्रि, इस दिन माँ का सबसे प्रिय रंग पीला होता है। तो महिलाएं या फिर पुरुष, पीले रंग का आप कपड़े जरूर पहनिएगा। माँ को पीला रंग पसंद है और एकदम से आप कोई भी कपड़ा पहन सकते हैं, नहीं कुछ है तो रुमाल ही रख लें। नवरात्र के दूसरे दिन माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा होती है और इस दिन माँ को हरे रंग के कपड़े पहन के माँ के सामने में जाएं तो अति उत्तम है, क्योंकि बुध ग्रह को मजबूत करता है माँ का दूसरा स्वरूप। नवरात्र के तीसरे दिन माँ चंद्रघंटा की पूजा होती है और इस दिन ग्रे कलर का कपड़ा पहने तो आपकी मनोकामनाएं शीघ्र अतिशीघ्र पूरी होंगी। नवरात्र के चौथे दिन माँ कुष्मांडा की पूजा होगी और इस दिन आप ऑरेंज कलर के कपड़े पहने तो बहुत खूबसूरत होगा। और अगर हम नवरात्रि के पांचवें दिन की बात करें तो माँ स्कंद माता की पूजा होगी, जो कार्तिकेय जी की माता हैं और संतान देने वाली हैं। इस दिन सफ़ेद रंग के कपड़े पहन के आप पूजा करें। और नवरात्र के छठे दिन आप लाल रंग के कपड़े पहने, क्योंकि माँ कात्यायनी की पूजा इस दिन होती है और लाल रंग को बहुत लकी भी माना जाता है, तो माँ की कृपा हमेशा आप पे बनी रहेगी। नवरात्र के सातवें दिन माँ कालरात्रि की उपासना होती है, जो शनि नामक ग्रह को कंट्रोल करती हैं। तो इस दिन आप ब्लू कलर के कपड़े पहन सकते हैं, तो माँ की कृपा आप पर बरसेगी। नवरात्र के आठवें दिन माँ महागौरी की पूजा होगी और इस दिन गुलाबी रंग के कपड़े पहनकर माँ के सामने जाएं तो जीवन की हर खुशियाँ प्राप्त होगी। नवरात्र का जो आखिरी दिन है वो है महानवमी। माँ सिद्धिदात्री की पूजा होती है और इस दिन आपको जामुनी कलर का कपड़ा पहनना चाहिए। माँ बहुत प्रसन्न होंगी और आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी करेंगी। तो हम आपसे विदा लेते हैं। आप माँ को मनाइए, हम फिर मिलेंगे। हर हर महादेव। धन्यवाद।